सावनेर तहसील क्षेत्र के खापा परिसर समीपस्थ दूधबर्डी पहाड़ी से बेखौफ मुरम का अवैध खनन किया गया। INBCN की खबर के बाद जिला खनन विभाग हरकत में आया। विभाग के अधिकारी शुल्क निरीक्षक नरेश बर्वे और विनोद अवझे ने मौके पर पहुंचकर निरीक्षण किया। उन्होंने प्राथमिक तौर पर करीब 9000 ब्रास मुरम का अवैध खनन होने की जानकारी दी। इसका अनुमानित बाजार मूल्य सवा दो करोड़ रुपए है, लेकिन सामने राजस्व प्रशासन की ओर से खापा थाने में महज 100 ब्रास मुरम चोरी होने की शिकायत दर्ज कराई गई, जिसकी कीमत नब्बे हजार रुपए बताई गई है। इस शिकायत पर न केवल आश्चर्य जताया जा रहा है, बल्कि तरह-तरह के सवाल भी उठने लगे हैं। शिकायत में उपरोक्त अवैध खनन 18 से 25 मई के दरमियान होने की बात कही गई है, जबकि खनन के कारण पहाड़ी छिन्न भिन्न हो गई है। राजस्व प्रशासन द्वारा महज 100 ब्रास मुरम चोरी होने की बात ने शंका कुशंकाओं को जन्म दे दिया है। मुरम का अवैध खनन लगभग दो माह से जारी होने की चर्चा है। सूत्रों की माने तो जिला खनन विभाग की टीम के निरीक्षण के लिए आने से कुछ घंटे पहले सामने राजस्व प्रशासन का एक कर्मचारी मौके पर पहुंचा था। उसके साथ एक व्यक्ति और था जिसके मुरम के अवैध खनन में लिप्त होने की बात कही जा रही है। कहीं उसी के कहने पर बड़े पैमाने पर मुरम खनन को मामूली चोरी तो नहीं दर्शाया गया, यह सवाल लोगों के मन में कौंध रहा है। खापा के थानेदार अजय मानकर के मार्गदर्शन में एएसआई विजय बारई, हवलदार संजय वानखेड़े मामले की जांच कर रहे हैं। इस संदर्भ में सावनेर के तहसीलदार प्रताप वाघमारे का कहना है कि मुरम के अवैध खनन की जांच की जा रही है। मुरम के अवैध खनन के मामले में संबंधित मंडल अधिकारी, पटवारी और कोतवाल को नोटिस जारी कर जवाब मांगा गया है। खापा से INBCN news के लिए कैमरामैन आशीष राउत के साथ अरुण महाजन की रिपोर्ट।